हिरोशिमा में आयोजी जी सेविन सम्मिट में सिर्फ दो ही मुलाकातों की चड़चाएं हो रही हैं पहला प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी और यूक्रेन की राशपती जलिस की और दूसरा प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी और ब्रिटेन के प्रधान मंतरी रिशी सुनक के मुलाकात की। दोनों देशों के नेताओं का body language उनके उत्सा को साफ तोर पर बया कर रहा था। जापान के हिरोशिमा में IOG G7 Summit में भारत की भागेदारी बत और अतिती के तोर पर है। प्रधान मंतरी नरेंद्र मोदी के जापान पहुँशते ही दो मुलाकातों के लिए पूरा विश्वर इंतजार करने लगा। यूकरेन और ब्रिटर दोनों देशों के प्रमुक की बात करें तो दोनों देशों को बे इस मुलाकात का बेसबरी से इंतजार था। जहां ब्रिटेन अपनी आर्थिक महामारी से जूज रहा है तो वहीं यूक्रेन में यूदक स्तिती बनी हुई है जिसको लेकर दोनों देश सिर्फ प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी के ही मार्ग दर्शन का इंतजार कर रहे थे प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी G7 में आये तमाम प्रतिनीती मंडल से भी मुलाकात करने पहुचे प्यम मोदी और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री रिशी सुनक के बीच में अच्छी केमिस्ट्री भी देखने को मिली यहां आप देख सकते हैं कि किस तरीके से मोदी और रिशी पर दर्चाता है बहराल प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी का विश्व पटल पर इस तरह से स्वागत और उन से दूसरे देशों की महत्व कांशाओं भारत को विश्व गुरु बनाने के तरफ बिना कोई रुकावट से बढ़ रहा है G20 के अध्यक्षता लेने के बाद से ही प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी तमाम विदेशी पटल पर ये साफ तोर पर कह रहे हैं कि अभी विश्व युद्ध की स्तिती में नहीं है हमें डायलोग और डिप्लोमेसी से हर एक समस्या का हल करना होगा ब्रिटेन और भारत के इस दिवे पक्षिय वारता में सनातन विचारधारा की भी एक जलक देखने को मिली दोनों देशों के नेताओं ने नमस्कार की मुद्रा में एक दूसरे को नमन किया बताते जहां एक तरफ जापान जो सनातन विचारधारा को मानता है तो वहीं दूसरी तरफ ब्रिटेन के प्रधानमंत्री भारतिय मूल के हैं और हिरोशिमा में आयोजित G7 सम्मिट में भी सनातन विचारधारा को मुख्य रूप से देखा गया फिलालिस वायरेल वीडियो में इतना ही देखते रहें ट्रेनल वर्ड